नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पॉल्यूशन पे एक यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा है, उसको यहाँ पे हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। यहाँ पे स्पेसिफिकली oil pollution पे यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा है। आपसे पूछ रहा है कि what is oil pollution, oil pollution क्या है और oil pollution का Marine ecosystem में क्या इम्पैक्ट पड़ता है और किस तरह से oil pollution India जैसे कंट्रीज़ के लिए हार्मफुल है। ठीक है, तो तीन यहाँ पे आपसे पूछ रहा है। सबसे पहले oil pollution क्या है, दूसरा oil pollution का इम्पैक्ट क्या है Marine ecosystem में, तीसरा India जैसे कंट्रीज़ के लिए oil pollution किस तरह से हार्मफुल है, ये भी आपको बताना है। देखो, oil pollution को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? सिंपली आप बोल सकते हो कि environment में जब ऑयल किसी भी तरह से environment में पहुंचती है, खासकर हमारे water bodies में, तो उसको बोलते हैं oil pollution. ठीक है, ऑयल या ऑयल के प्रोडक्ट किसी भी तरह से environment में चले जाते हैं, खासकर water bodies में, तो उसको बोलते हैं oil pollution. Oil pollution generally आप देखोगे ओशियन में, seas में, rivers में, लेक में देखने को मिलते हैं। और ये जनरली हमारा जो oil tanker का leakage होता है उससे अक्सर देखने को मिलता है oil pollution. लेकिन एक्सीडेंटल जो स्पिल होती है, operational discharge भी हो सकते हैं, illegal dumping हो सकती है, इसकी वजह से हमारे oil pollution water bodies में होते हैं। अब Marine ecosystem की बात करें तो Marine ecosystem बहुत ही प्रोन है oil pollution के लिए। क्यों? क्योंकि सिंपली आप देखोगे फॉसिल फ्यूल, आजकल जो फॉसिल फ्यूल पे सारे कंट्री बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है, वो फॉसिल फ्यूल सब सारे कंट्रीज पास उपलब्ध नहीं है, तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट बहुत ज़्यादा ओशियन के थ्रू होता है फॉसिल फ्यूल का, ठीक है, ऑयल का। उसकी वजह से जो Marine ecosystem है बहुत ज़्यादा प्रोन है oil pollution को लेके। इसकी वजह से इम्पैक्ट आप देखोगे तो काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। अब कैसे पड़ता है, जैसे पहला हमारा यहाँ पे Photosynthesis की जो प्रोसेस होती है उसको प्रिवेंट करता है, उसको रोक देता है। कैसे? देखो, ऑयल जब Marine ecosystem, मैरीन में या ओशियन में जब ऑयल वहाँ पे डिस्चार्ज होता है तो एक वाटर के ऊपर एक लेयर बन जाता है, ठीक है, एक फिजिकल कोटिंग बन जाता है। जैसे ये पानी है, पानी के ऊपर ऑयल आप डालोगे सबसे ऊपर लेयर एक बन जाएगा, ठीक है, ये फिजिकल कोटिंग बन जाता है। इसके वजह से क्या होती है, सनलाइट को नीचे जाने से प्रिवेंट करती है, सनलाइट को नीचे जाने ही नहीं देगी। तो जो नीचे नहीं जाने देगी तो वहाँ पे जो, जो जो प्लांट्स होंगे, मैरीन प्लांट होंगे या साइटोप्लैंक्टन होंगे, ठीक है, सूक्ष्म जो प्लांट होते हैं, उसको सनलाइट नहीं मिलेगी। सनलाइट जब नहीं मिलेगी तो खाना नहीं बनाएंगे, खाना नहीं बनाएंगे तो खुद तो मरेंगे ही, साथ साथ उससे जो जैसे फिशेस या अदर जो एनिमल्स हैं, मैरीन एनिमल्स हैं, वो जो डिपेंडेंट हैं वो भी मर जाएंगे, ठीक है। तो पूरी तरह से वहाँ पे जो लोकली जो फूड चैन है वो हमारा डिस्टर्ब होता है, Photosynthesis की प्रक्रिया रुक जाती है जब हमारा oil pollution होता है ओशियन में। ये हमारा पहला इम्पैक्ट है। दूसरी क्या है कि मैरीन लाइफ में टॉक्सि Toxicity को बढ़ाता है, ठीक है। ऑयल देखोगे जनरली हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, वो हाईली टॉक्सिक होते हैं प्लांट्स के लिए या एनिमल्स के लिए। जब ये टॉक्सिक जो हाइड्रोकार्बन है जब bwater bodies जाते हैं तो वहाँ के जो मैरीन एनिमल्स हैं, ठीक है, उसके ग्रोथ को अफेक्ट करता है, रिप्रोडक्शन सिस्टम को अफेक्ट करता है। इसके अलावा बहुत सारे जो ऑर्गन फेलियर भी हो जाता है यदि उनको इनहेल कर लिया, ठीक है। तो Toxicity को बढ़ाता है oil pollution marine life, marine ecosystem में। तीसरी हमारी जो बेंथिक जो कम्युनिटीज होते हैं, यानी कि Marine ecosystem में सबसे जो बॉटम बॉटम लेयर में जो रहती हैं, ठीक है, उनके लिए भी हानिकारक होता है। क्यों? क्योंकि ऑयल धीमे पहले तो लेयर में सबसे ऊपर होती है, लेकिन धीमे धीमे बॉटम में, ओशियन के बॉटम में जो ऑयल वो पहुंच जाती है, उसके वजह से वहाँ पे जो Benthic कम्युनिटी होते हैं, यानी कि जो बॉटम में रहते हैं या मान लो सेडिमेंट में जो रहते हैं, जैसे केचुए हो गया, ठीक है, क्रैब्स हो गया, वॉर्म हो गया, वो जब सेडिमेंट्स में ऑयल मिल जाता है तो उनको एक तरह से टॉक्सिक हो जाता है, ठीक है, और एडवर्सली वो अफेक्ट करता है, उनके फूड को भी अच्छे से नहीं यूज कर पाते हैं, और जो स्किन होती है वो भी हमारे इरिटेट होने लगता है। इसके अलावा ऑर्गन फेलियर भी होता है, Benthic Communities के लिए भी हार्मफुल होता है। तो कुल मिला के यहाँ बोल सकते हो कि जो oil pollution है मैरीन कम्युनिटी में फूड चैन को डिस्टर्ब करता है, रिप्रोडक्शन सिस्टम को डिस्टर्ब करता है, इसके अलावा जो Benthic कम्युनिटी होती है वहाँ पे भी डिस्टर्बेंस लाता है। अब देखो oil pollution जो है India के लिए कैसे हार्मफुल है। अब India के पास सबसे बड़ी एसेट क्या है कि India के पास लॉन्ग कोस्ट लाइन है, ठीक है। लॉन्ग कोस्ट लाइन के साथ साथ जो मैरीन की जो डाइवर्सिटी है, बायोडाइवर्सिटी है, वो भी India का एक एसेट है। जब oil pollution होगा तो जो ये जो बायोडाइवर्सिटी है, मैरीन बायोडाइवर्सिटी, उसके लिए एक तरह से थ्रेट का तरह काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो India के पास जो कोरल रीफ्स हैं, स्टोरीज हैं, मैंग्रोव फॉरेस्ट हैं, वो oil pollution से बैडली यहाँ पे अफेक्ट होंगे, ठीक है। इन सारे ecosystem में जो लाइफ है, बायोडाइवर्सिटी है, उनको यहाँ पे लॉस होगा। जैसे एग्जांपल तौर पे मुंबई में ऑयल स्पिल हुआ था 2011 में, तो लोकली जो ecosystem था काफ़ी डिस्टर्बेंस हुआ था इस ऑयल स्पिल से। पहला हमारा लॉस है Threat to Biodiversity. इसके अलावा जो हमारे India की जो कोस्टल एरिया में डायरेक्ट जो कम्युनिटी रहती हैं, कोस्टल कम्युनिटी, वो हैवीली डिपेंडेंट होती हैं फिशेस पे, मैरीन फिशेस पे। यदि ऑयल स्पेस होगा तो जो फिश की प्रोडक्शन है वो हमारे डिक्रीज हो जाएंगे, ठीक है। और oil के पोल्यूशन से हमारे फिश की जो प्रोडक्शन है वो हमारे डिक्रीज होंगे, उसको इस जो कम्युनिटी है वहाँ पे फूड की शॉर्टेज हो सकती है। फूड सिक्योरिटी और इकोनॉमिक लॉसेस दोनों में, में हमारा नेगेटिव इम्पैक्ट करेगा oil pollution यदि होते हैं तो। इसके अलावा टूरिज्म सेक्टर भी हमारे बैडली इम्पैक्ट होंगे, क्योंकि ऑयल जब पोल्यूशन होंगे कोस्टल रीजन में तो वहाँ पे जो आ, जो ब्यूटी है, चाहे बीचेस की हो या मैरीन environment की हो, वो ब्यूटी हमारे लॉस होंगे, बायोडाइवर्सिटी लॉस होंगे, उसकी वजह से जो टूरिस्ट है वहाँ पे जाना पसंद नहीं करेंगे, तो हमारे इकोनॉमिक लॉस हमारा होगा, टूरिज्म भी अफेक्ट होंगे। तो India के लिए स्पेसिफिक देखोगे तो मैरीन फिशेस जो हैं वो हमारे प्रोडक्टिविटी कम होंगी, डाइवर्सिटी लॉस होगा, टूरिज्म लॉस होगा, तो ये हमारे डायरेक्ट इम्पैक्ट है India के लिए oil pollution यदि होते हैं तो। तो समरी में आप बता सकते हो कि oil pollution environment के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, खासकर Marine ecosystem के लिए, और इसके लिए हमें अवेयरनेस इन्हेंस करनी है और कम्युनिटी के साथ एंगेज करना है और इंटरनेशनल कोऑपरेशन करने हैं, इंटरनेशनल एक स्टैंडर्ड सेफ्टी स्टैंडर्ड बनाने हैं, उसके थ्रू ही हम ऑयल के पोल्यूशन जो है उसको मिनिमाइज कर सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पोल्यूशन से रिलेटेड जो यूपीएससी ने प्रश्न पूछा था उसको सॉल्व किए, खासकर oil pollution से रिलेटेड। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक से। Thank you.